इस लेसन को करने के बाद आप जान जाएंगे कि सॉफ्ट्वेर क्या है, सॉफ्ट्वेर के मुख्तलिफ एकसाम क्या है, आप समझ सकेंगे कि सॉफ्ट्वेर क्या क्या काम सार इनजाम देता है और आप ये भी जान जाएंगे कि software का version किसे कहते हैं। आप hardware के बारे में तो जानगे, लेकिन कोई भी hardware software के बगएर काम नहीं कर सकता। Software computer का वो हिसा है जिसे ना तो आप छू सकते हैं ना पकड़ सकते हैं। ये बिल्कुल इसी तरह हैं जिस तरह आप अपने जहन में कुछ सोचते हैं। मसलन अगर आपने अपने किसी दोस के घर जाने का program बनाया है, तो वो एक software है। उसे ना तो आप छू सकते हैं, ना पकड़ सकते हैं। फिर आपका सहिन उसी program के मताबिक आपके जिसन के मुख्तली फाजा को हिदायात देता है। मसलन उठो, चलो, बस स्टॉप पर जाओ वगएरा। इसी तरह software भी हदायात का मजमुआ है। computer का processor इसी software के जिरिये computer को हदायात देता है और इससे काम लेता है। अभी जो आप screen पर देख रहे हैं, यानि इस course को देख और सुन रहे हैं, ये भी software की वज़ा से मुम्किन है। आपने देखा होगा कि रोजमर्णा जिंदगी में मुख्तलिफ चीजों के model होते हैं। मसलन गाडियों में Honda के मुख्तलिफ model, Civic, City, Accord वगएरा हैं। इन में भी हर साल नए model आते हैं। हर नए model में कुछ इजाफी खूबियों होती हैं। और जो खामियां पिछले model में होती हैं, वो नए model में खत्म कर दी जाती हैं। इसी तरह, software के भी मुख्तलिफ model या version होते हैं। हर नया version पिछले version से कुछ ज़्यादा खूबियों का हामिल होता है। Main categories Software के तीन बुनियादी अकसाम हैं। ये system software, utility software, application software के नामों से जानी जाती हैं। आईए, अब हम आपको इनके बारे में तफसील से बताती हैं। System software System software ऐसा software होता है, जो computer के hardware को monitor करने और control करने का जिमदार होता है। Operating system और device drivers, system software की मिसाले हैं। Operating system आए हम देखते हैं कि operating system क्या है। Operating system होटेल के manager की मानन्त है। जिसना एक होटेल का manager एक होटेल को manage करता है, यानि वो देखता है कि कितने कमरे खाली हैं, कौन-कौन सी गाड़ियां ठीक हैं, स्टाफ के किस member ने आज क्या काम करना है वगेरा। मुखतसरन ये कि वो होटेल के customer यानि user को तमाम सहूलियात फरहम करने का सिमधार होता है। इसी तरह, operating system कंप्यूटर के अंदर तमाम कामों को manage करता है। यानि, disk पर information किस तरह सेव होगी, printer कब प्रिंट करेगा, data, memory में कब और कहां store होगा, या कोई program कैसे चलेगा, मुखतसरन ये कि operating system कंप्यूटर के user और computer के hardware के दर्मियान तालोग काइम करता है और user को hardware इस्तमाल करने की सहूलत फरहम करता है। Commonly Used Operating System इस वक्त मार्क कट में मुक्तलिफ operating systems मौजूद हैं। इन में से सबसे ज्यादा इस्तमाल होने बाला operating system Microsoft Windows है। और इसी operating system के जिरिया आप ये lesson को सुन और देख रहे हैं। Microsoft Windows operating system के बहुत से versions आ चुके हैं। जैसे कि Windows XP, Windows 7, Windows 8 और Windows 10 वगेरा। Device Driver System software की दूसरी एहम काटिगरी device driver है। Device driver basically hardware को physically manage करता है। जिस तरह एक होटेल में एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए एक गाड़ी होती है। जिसको control करने के लिए हमें driver की जुरूरत पड़ती है। इसी तरह operating system बताता है कि printer नहीं क्या print करना है। मगर असल में printer से print कराने का जिम्मेदार printer का device driver होता है। इसी तरह हर device के अलैदा device software मौझूद है। के लिए कोई और लोग मोचूद होंगे। उसी तरह utility software भी ऐसी software हैं जो computer को maintain करने के लिए समाल होते हैं। मसलिन, scan disk और antivirus वगेरा जिसके बारे हमें आप अगले lesson में पढ़ेंगे। application software आप systems software और utility software के बारे में तो जान चुके हैं। आईए, अब हम आपको application software के बारे में कुछ बताते हैं। रोज मर्रा की जिंदगी में अगर हम अपनी होटल वाली मिसाल पर दोबारा गौर करें। तो हम देखते हैं कि हर काम को करने के लिए अलहता लोग मखसूस होते हैं। मसलन, receptionist का काम आने वाले customer को guide करना और उनकी booking के मताबिख उनको जगा फरहम करना है। accountant का काम रोज मर्रा के लेंदेन की तफसिला दर्ज करना है। इसी तरह, application software ऐसे software होते हैं जिसके जरिए user अपने रोज मर्रा के मुखतलिफ काम आसानी से सरअजाम दे सकता है। application software, software की सबसे ज्यादा इस्तमाल होने वाली किस्म है। मसलन, इसके जरिए letters, forms और मेमूज वगारा लिखे जा सकते हैं। रोज मर्रा का हिसाब किताब करना, presentations बनाना या कोई drawings बनाना भी application software के जरिए मुम्किन हैं। application software में बहुत से softwares चामिल हैं। और ये नए-नए softwares market में दिन बे-दिन आते भी रहते हैं। यहां हम application software की कुछ मुशूर इकसाम की बात करते हैं। Word Processes के माइनी, अलफाज पर कुछ process करना है। लहाजा ऐसे softwares, जो अलफाज या text पर कुई काम करते हैं, उन्हें हम word processing software कहते हैं। पहले वक्तों में typewriter को इस्तमाल करके formal text, यानी खतूत और memo type किया जाते थे। Word processing software किया जात के बाद, computer को letters लिखने के लिए इस्तमाल किया जाने लगा। Word processor एक ऐसा software है, जिसके जरीए keyboard की मदद से कुछ भी type किया जा सकता है। और ना सिर्फ इसको type किया जा सकता है, बलके अगर इसमें कोई गलती हो जाए, तो उसको कागस पर print करने से पहले ठीक भी किया जा सकता है। इसके इलावा, इसे महफूस भी किया जा सकता है। और बाद में जब चाहे इसे दोबारा देखा जा सकता है। और तबदील भी किया जा सकता है। इसमें हमारी ज़रूरत के लिहाज से लिखाई को बड़ा या छोटा करने की सहुलत भी मौजूद होती है। इसके इलावा, आप इसमें लिखे हुए text के spellings भी check और ठीक भी कर सकते हैं। अखबारात और असाइल वगेरा भी word processing के software के जरीए ही तयार किये जाते हैं। आज कल इस्तमाल होने वाले एक मशूर word processor का नाम Microsoft Word है। Spreadsheet Spreadsheet इन कागस की sheets को कहा जाता है जिन पर हिसाब किताब या calculations की जाती है। इन कागस की sheets पर इस तरह के खाने और lines होती हैं जिन में आदादों शुमार लिखे जाते हैं। Spreadsheet software भी एक application software है। Accounts का काम करने वाले manually यानि हातों से spreadsheet तियार करते हैं। इसको computer पर भी किया जा सकता है जिसके लिए मुक्तलिफ software मुझूद हैं। इन softwares को हम Spreadsheet software का नाम देते हैं। इसकी एक मिसाल Microsoft Excel है। इस software के जरीए हम आदादों शुमार और हिसाब किताब का काम बहुत आसानी से और अच्छे तरीखे से कर सकते हैं। इसमें भी मुखतलिफ खाने या cells होती हैं जो के rows और column की शकल में होती हैं। इन में आदादों शुमार लिखते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं। हर cell का नाम उसके column और row number से मिलकर बनता है। मसलन ये cell B column में है और row 4 में है और इस तरह इसका नाम B4 होगा। और फिर इन पर मुखतलिफ formula's लगाकर calculations कर सकते हैं। अगर हम इन सब को जमा करना चाहें तो cells के नामों की मदद से हम formula लिख सकते हैं। और keyboard से enter press करने से results देख सकते हैं। अगर हम किसी cell में value बदलते हैं तो result भी खुद बखुद update हो जाता है। अगर हम इनकी average निकालना चाहें तो वो भी मुम्किन है। इस तरह के और बहुत से काम करने के लिए इसमें बने-बनाए formula या functions मौजूद होते हैं। इसमें information को graph या chart के जरीए दिखाने की सहुलत भी मौजूद होती है। मसलन ये chart पिछले 5 सालों में computer इस्तेमाल करने वाले अफराद की तादात को जाहिर कर रहा है। इसके इलावा आप अपना काम मैफूस या save कर सकते हैं और बाद में इसको दुबारा देख और तबदील भी कर सकते हैं। ये सब काम आपको जिस spreadsheet software के जरीए दिखाई जा रही हैं। उसका नाम Microsoft Excel है। आईए, अब हमें एक और application software को देखते हैं, जिसे हम presentation software कहते हैं। जिन्दगी में हमें कभी ना कभी अपने ideas को दुनिया के सामने लाने की जरूरत पड़ती है। मसलन आप अगर अपना कोई project अपने office वालों या clients को दिखाना चाते हैं, या school में अगर आपको कोई काम दिया जाता है, तो आपने उसे पूरी class के सामने पेश करना होता है। इसके लिए आप blackboard या whiteboard का इस्तेमाल करते हैं। या projector को यूज करके अपनी बात दूसरों तक पहुचाते हैं। इस काम को तयार करके पेश करने में काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। Computer software ने हमारी जिन्दगी बहुत आसान बना दी है और presentation software तयार किये गए हैं। ये ऐसे software हैं जिनकी मदद से हम कोई information एक अच्छे तरीके से present कर सकते हैं। इन software से तयार करदा presentation में लिखाई या text के अलावा आवाज और तसावीर पी शामिल की जा सकती हैं। इस software के अंदर मुख्तलिफ information को अलहदा अलहदा pages पर लिखा जाता है जिनको slides कहा जाता है। आप अपनी मर्जी से इन slides के रंग और अलफाज चेंज कर सकते हैं। इस वक्त आप screen पर जिस presentation software को देख रही हैं उसका नाम Microsoft PowerPoint है। जिस तरह बागी दो application software में किये गए काम को मेफूज किया जाता और बाद में देखा और तबदील किया जा सकता है। इसी तरह presentation software में भी किया जा सकता है। आप सोच रही होंगी कि इन तमाम software के साथ Microsoft का लफस बार बार इस्तिमाल हो रहा है। दरसल, Microsoft एक बहुत मशूर software company का नाम है, जिसके बनाए हुए बहुत से software आसानी से दस्तियाब है। Summary इस लेसन में हमने सीखा कि software क्या होता है। हमने software के मुक्तलिफ इक्साम, मसलन system software, utility software और application software के बारे में जाना। इसके इलावा हमने देखा कि software किस लिए इस्तिमाल किया जाता है, यानि ये क्या काम करता है।